नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गगन है और ये Rolls Royce Phantom 8 series 2 है। इसको मैं लगभग हज़ार किलोमीटर चलाने वाला हूँ और उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि क्या कुछ चीज़ें अंदर बाहर इसमें मिलती है और क्या चीज़ें मुझे पसंद आई है और क्या चीज़ें मुझे पसंद नहीं आई है। It goes without saying that Rolls Royce is the epitome of luxury on four wheels. लेकिन आपको ना पता हो तो मैं बता दूं कि Phantom Rolls Royce में भी सबसे टॉप पे आती है। Phantom के 8 जेन को देख के ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि Rolls Royce कस्टमर अब ना सिर्फ Rear सीट पे बैठना पसंद करते हैं बल्कि उनको ड्राइवर सीट पे भी आना है। So much so that I end up spending more time on first row than the rear in this standard wheelbase Phantom 8 Series 2. Apart from minor changes जिनकी बातें आगे वीडियो में करूंगा मैं, Phantom 8 remains almost the same visually. However, when it comes to comfort and acoustics, the bar has been set higher than ever. Phantom in that sense remains the best rolling statement of your wealth, where you get in to cut the noise and think about what lies ahead. चाबी से शुरुआत करते हैं। Rolls Royce की टिपिकल चाबी जो हमने देखी थी कलिनन के टाइम पे भी, वो यहाँ पे है। इस कलर का क्या लॉजिक है अभी आगे चलते चलते आपको समझाऊंगा, बट इस चाबी में जो दिए गए बटन्स हैं उनका क्या लॉजिक है वो समझाता हूँ। अगर आप ये Rolls Royce के लोगों को दबाएंगे तो आपकी गाड़ी लॉक हो जाएगी। ऊपर वाला जो बटन देख पा रहे हैं उससे अनलॉक यहाँ पे हो जाती है। नीचे वाला जो बटन है इसको बूट जो है, जो कि पावर्ड है, वो आपको खोलने के काम आता है। और ये जो नीचे बटन आप देख पा रहे हैं जिस पे काइंड ऑफ वाईफाई का सिग्नल आपको बना हुआ दिखेगा, ये दरअसल गाड़ी लोकेट करने के काम आ सकता है अगर आपको लोकेट करनी हो तो। जैसे लाइट जल गई मैंने जब दबाया तो आप पता नहीं आपको दिन में दिखी या नहीं दिखी, बट लाइट जो है वो भी इंटरेस्टिंग है, उसकी भी बात करूंगा। अनलॉक जब आप करोगे तो Spirt Of Ecstasy जो है वो बाहर आपको यहाँ पे नज़र आएगी आती हुई, और गाड़ी जो है उसके दरवाजे वगैरह यहाँ पे खुल जाएंगे। साथ ही में ये जो लाइट्स हैं ये 2023 सीरीज़ जो है उसके लिए नई है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो डीआरएल जो है वो बदल दी गई है। जो इससे पहले Phantom 8 आती थी उसमें डीआरएल जो है पूरी राउंड मतलब हर तरफ होती थी, आ, लेकिन यहाँ पे जो है आपके पास में स्टारी स्टारलाइट जो रूफ़ है उसी तरीके से स्टारी लाइट जो है वो यहाँ पे दे दी गई है, जो कि अभी आप नाइट में जो शॉट पा रहे हैं इसमें आपको ज़्यादा बेटर दिख पा रही होगी। लाइट्स, अमेजिंग लाइट्स यहाँ पे है, बहुत ही सुंदर उनका थ्रो है और बहुत ही एग्जैक्ट एप्ट उनका थ्रो है। एंड ऑब्वियसली वो automatic lighting, automatic high beam वगैरह के साथ में आती ही है। Spirt Of Ecstasy अगर आप चुराने की कोशिश करेंगे तो डेफिनेटली आप जो है फेल हो जाएंगे। आ, एक पॉइंट के बाद में अगर आप इसको खींच दो तो ये अपने आप को हाइड कर लेती है और वो वापस ऊपर नीचे तभी आती है जब आप वापस से लॉक अनलॉक करोगे या अंदर आपके उसमें बटन या शॉर्टकट या फिर टच स्क्रीन पर जो ऑप्शन दिया गया है उसे भी कर सकते हो। एनीवे, Front में और क्या क्या है? Front में आपके पास में यहाँ पे पार्किंग सेंसर जो है वो भी आप देख पा रहे हैं, टो हुक वहाँ पे लगाना है तो। और ये जो आप पार्ट देख पा रहे हैं ये बेसिकली एडास के लिए रडार जो है उसका सेंसर यहाँ पे पीछे दिया गया है, रडार बेसिकली यहाँ दिया गया है। ये पर्टिकुलर ग्रिल जो है इसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया and also there are light placements जो कि यहाँ पे आप आ, है, मतलब रात में जब आप गाड़ी चलती है, जब भी शॉट देख पा रहे हैं तब यहाँ पे जो है वो इल्यूमिनेट होता है, which is again न्यू टच। उसके बाद में 360 डिग्री कैमरा का Front कैमरा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। साइड में मैं आता हूँ जहाँ से गाड़ी जो है वो <laughs> एक्चुअली आपको बहुत ही लंबी प्रतीत होगी। ये गाड़ी एक्चुअली उतनी लंबी नहीं है जितनी लंबी ये हो सकती है। जी हाँ, इसका एक और लॉन्ग व्हील बेस वर्जन जो है वो भी आता है, एक्सटेंडेड व्हील बेस जिसको कहा जाता है। ये particular car three five point seven something metres की है, ऑलमोस्ट फाइव पॉइंट एट आप मान लो, और वो ऑलमोस्ट सिक्स मीटर्स की कार जो है यहाँ पे है, जो एक्सटेंडेड व्हील बेस वाली है, which makes it, मतलब जो एक्सटेंडेड व्हील बेस है वो करंटली इन प्रोडक्शन में दुनिया की सबसे लंबी कार है। भाई <laughs> आप सोचो कितनी लंबी होगी। एनीवे anyway, आपके पास में Front में यहाँ पे कॉन्टिनेंटल के टायर्स है जो कि two fifty five forty five R twenty two rubber यहाँ पे है। पीछे वाला पैच थोड़ा सा बड़ा है, मतलब पीछे वाला रबर पैच बड़ा है क्योंकि पीछे Rear व्हील ड्राइव ये गाड़ी है यहाँ पे। आ, ये आपके पास में जो बहुत ही सुंदर दिखने वाला व्हील दिख पा रहे हैं। अगर आप लॉन्ग व्हील बेस वर्जन लेते हैं तो उसमें और ज़्यादा सुंदर जो है व्हील आपके पास में, जो डिस्क प्लेट वाले व्हील जो है वो आपको देखने को मिलते हैं। बाय the way ये पर्टिकुलर टायर रोल्स रॉयस ने इतनी टेस्टिंग के बाद में फाइनल किए हैं, स्पेशली बनाए हैं कॉन्टिनेंटल ने उनके लिए। कॉन्टिनेंटल का ये कॉन्टी स्पोर्ट कॉन्टैक्ट फाइव स्टार जो आप टायर यहाँ पे देख पा रहे हैं ये लगा हुआ है specially for the Rolls Royce Phantom series eight series sorry Phantom eight series two. बड़े से डिस्क पीछे आपको देख ही पा रहे हैं, साइड में रोल्स रॉयस लिखा हुआ है और आपके पास में ऑब्वियसली कोच डोर है। आ, गाड़ी में मल्टीपल कलर ऑप्शंस है। इनफैक्ट कलर ऑप्शंस की बात नहीं करनी चाहिए, Rolls Royce forty four thousand colour options देता है और फिर भी अगर आपको जो है कोई कलर पसंद नहीं आया तो आप अपने चॉइस का कलर जो है वो दे सकते हैं, रोल्स रॉयस वो कलर आपको जो है दे देगा। ये पर्टिकुलर जो ड्यूअल टोन टाइप इफेक्ट आप देख पा रहे हैं, ऊपर ब्लैक और इधर, this cost somewhere around seventeen lakh. अगर आपको चाहिए तो आपके पास में यहाँ पे पिन स्ट्राइप है जो कि पियोनी पिंक uh, जो है अभी आपके पास में देख ही पा रहे हैं, कम्प्लीटली पीछे तक जाती है। एंड चाबी जो मैच कर रही थी, जो मैं आपको बता रहा था, वो एक्चुअली इससे मैच कर रही थी, अभी आप देख पा रहे होंगे। इनफैक्ट ये कलर मैचिंग जो है अंदर भी होगी, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद में पीछे की तरफ गाड़ी कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे हैं, इसी तरीके की दिखती है। आ, ये वो एरिया है जहाँ से आप थोड़ा सा डिफर कर सकते हैं फैंटम और गॉस्ट में। आ, उसके बाद में Rear में आपको क्वाड एग्जॉस्ट है जो कि एक्चुअली दो तरीके से, मतलब डुअल टिप वाले लगते हैं यहाँ पे, बट एक्चुअली में चार एग्जॉस्ट है। वी ट्वेल्व इंजन है तो आप समझ सकते हैं कि चार एग्जॉस्ट कैसे हो रहे हैं। उसके बाद में मैं आपको बूट दिखा देता हूँ पहले, आ, उसके बाद में जो है मैं आपको दिखाऊंगा इंजन और उसके बाद कैबिन में चलेंगे। बूट काफ़ी बड़ा है, इनफैक्ट I think मतलब जिस तरीके से यूटिलाइज़ किया गया है बहुत ही ज़बरदस्त Boot Space जो है वो बन सकता है। और अगर कैबिन को थोड़ा सा और अंदर लिया जाता तो भी Boot Space की कोई कमी जो है वो नहीं करता, शिकायत जो है वो नहीं करता। आपके पास में यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसमें फ्यूज़ बॉक्स वगैरह है एंड ऑल्सो the fridge जो कि कैबिन में अंदर आपको मैं दिखाऊंगा, उसका कुछ कंपोनेंट जो है वो यहाँ पे है। काफ़ी बड़ा Boot Space है, कोई भी शिकायत उससे जुड़ी हुई किसी को नहीं होगी। अटेंशन टू डिटेल आप यहाँ पे देखिए, जो बटन आप देख पा रहे हैं बूट लिड क्लोज करने के लिए, जो powered button powered boot lid को बंद करने के लिए, उसमें भी आप देख पा रहे हैं कि फैंटम ही बनी हुई है। तो जी बंद करते हैं और यहाँ पे जो है पैसेंजर साइड चले पहले। वेल एक्चुअली I know कि आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट ज़्यादा ड्राइवर साइड में होगा, तो वहाँ पहले चलते हैं। But I will show you the V twelve engine जो यहाँ पे इसके नीचे है, और वो मैं खोलने के लिए, सिंस ये बी एम डब्ल्यू ग्रुप की कार है तो आपको दो बार जो है उस लीवर को यहाँ पे जो है खींचना पड़ेगा। एंड ये दरवाज़े बंद करने के लिए ज़्यादा एफर्ट डालने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली प्रेस इट और दरवाज़े जो अपने आप बंद हो जाते हैं। उसके बाद में ये हुड जब आप खोलेंगे तो यूल रियलाइज़ कि वी ट्वेल्व इंजन है, six point seven five litre V twelve engine, जो कि आ, कितनी पावर देता है, क्या टॉर्क है, ये अगर मैं आपको अभी बताऊंगा तो आप बोलोगे ये तो एक्चुअली कम नहीं लग रहा है, बट जब मैं अंदर जाके ड्राइव करते हुए बताऊंगा तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा तब तक कि रोल्स रॉयस की आइडियोलॉजी क्या है, किस तरीके से पावर फिगर्स और इंजन को किस तरीके से रखते हैं, और वी ट्वेल्व होने के बावजूद जो पावर फिगर्स है जो रखे गए हैं वो क्यों रखे गए हैं। एनीवे फ़िलहाल अंदर चलते हैं, और अंदर जब आप आते हो तो आपके पास में दरवाज़ा जो है वो इतना दूर चला जाता है कि एक्चुअली इसको ग्रैब कर पाना थोड़ा सा दूर वाली चीज़ हो जाएगी। बट ऑब्वियसली रोल्स रॉयस ने उसका ख्याल रखा है। हालांकि एक चीज़ मुझे जो सही नहीं लगी, यहाँ पे जो कुछ बटन्स आपको दिए गए हैं, दो बटन दिए गए हैं बेसिकली, उसको जब आप दबा के रखोगे तो दरवाज़ा अंदर आ जाता है। हाउएवर उसमें ऐसा कोई फीचर नहीं है कि आप उसको एक बार दबा के या एक लॉन्ग प्रेस में कुछ करो तो वो पूरा अंदर आ जाए, जो कि थोड़ा सा इनकन्वीनियंट भी है। एक बार दबाने से अंदर क्यों नहीं आता है, जबकि बाहर से एक बार दबाने में अंदर आ जाता है। बट एनीवे यहाँ पे जो है आपके पास में क्या सब चीज़ें हैं उसकी मैं बात करता हूँ। कैबिन जो है वो डेफिनेटली जिस तरीके से लेड आउट है, अल्ट्रा लग्जूरियस वो कैबिन जो है वो कहा जा सकता है। मैं थोड़ा सा गाड़ी को जो है इस तरीके से सेट करता हूँ ताकि आप जो है थोड़ा बेहतर इंजॉय कर पाएँ गाड़ी को इन टर्म्स ऑफ लाइट। थोड़ी सी डायरेक्शन मैंने चेंज कर लिया ताकि आपको बेहतर कैबिन जो है वो नज़र आ जाए। और मैंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा है, अगर मैं लगा के स्टार्ट करूँ तो आपको पता भी नहीं चलेगा, बट अभी मैं स्टार्ट करूँगा तो गाड़ी चालू हो गई है। जो सिर्फ चाइम आ रही है वो वार्निंग चाइम आ रही है, उसके अलावा there is no sound at all अंदर की तरफ, इतना साइलेंट जो है ये गाड़ी है। इनफैक्ट इंसुलेशन के लिए क्या क्या किया गया उसकी भी बात करूँगा अभी। मतलब 100 किलोग्राम से ऊपर तो सिर्फ इंसुलेशन मटीरियल लगाया गया, जो कि टायर्स जो मैंने आपको दिखाया वहाँ से शुरू होता है, उसमें भी इंसुलेशन मटीरियल जो लगाया गया। एनीवे यहाँ पे कैबिन जो है उसमें क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं उनकी बात करते हैं। सबसे पहले एक तो कहीं भी आप टच कर लो, नो मैटर what, आप किसी भी जगह टच कर लो, वो मटीरियल जो है टॉप ऑफ द लाइन है इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी। जो अवेलेबल क्वालिटी होती है उसमें हर एक जगह ज़बरदस्त मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। मोस्टली जगह क्रोम इस्तेमाल किया गया है जो कि अधिकतर स्टील है, कुछ कुछ जगह प्लास्टिक है, कुछ कुछ जगह एलुमिनियम है, बट मोस्टली जगह जो है वो क्रोम का इस्तेमाल किया गया है और वो एकदम टॉप नॉच क्वालिटी में फिनिश्ड है। अभी आपके पास में हर जगह, मतलब ऑलमोस्ट नीचे नहीं पूरा नीचे तक, इनफैक्ट यहाँ नीचे दरवाजे के नीचे भी जो है पूरा लेदर का इस्तेमाल किया गया है। और अभी कुछ चीज़ें हैं नीचे की तरफ जो मैं बाद में बताऊंगा आपको, जो कि देख कर आपको हैरानी हो जाएगी कारपेट वगैरह देख के, उसकी मैं बात करूंगा। बट वहाँ यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं ये विनियर का जो इस्तेमाल किया गया है बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का बीस्पोक ऑडियो जो रोल्स रॉयस के हैं वो यहाँ इस्तेमाल किए गए हैं। ट्विटर स्पीकर की भरमार है यहाँ पे। और आपके पास में जब आप इसको बंद ऑब्वियसली नहीं करना चाहते हैं अगर तो भी, तो you simply pull it like this और ऑब्वियसली सॉफ्ट क्लोज फंक्शंस में आता है। ये आपके पास में कंट्रोल्स है जहाँ पे आपको अगर आ, खोलना हो अपना बूट तो वो बूट लिड आप यहाँ से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। ORVM के कंट्रोल्स जो हैं वो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के यहाँ पे जॉयस्टिक दी गई है। एक चीज़ ORVM में आप नोटिस करेंगे जो कि मैं अभी ये कंट्रोल जो है आप कर ही रहा हूँ यहाँ पे, ये पर्टिकुलर ORVM जो है एकदम फ्लैट मिरर है। आपने देखा होगा कि यूजुअली राउंडेड मिरर्स होते हैं जिस पर लिखा होता है objects behind the mirror are closer than they appear, which is written there इस वाले पे, बट क्योंकि वो जो है कॉन्वेक्स मिरर है और ये जो पर्टिकुलर मिरर है ये कॉन्वेक्स नहीं है, फ्लैट मिरर जो है आपके पास में यहाँ पे है, जो कि यूजुअली केस होता है IRVM के साथ में। तो यहाँ पे IRVM और ये वाला ORVM जो है सेम है, एकदम फ्लैट मिरर है। क्योंकि गाड़ी बहुत लंबी है तो ये उन चुनिंदा गाड़ियों में से जिनमें ऐसा किया जाता है कि यहाँ पे बाहर वाला ORVM जो है वो भी फ्लैट दिया जाता है, क्योंकि इतनी लंबी गाड़ी है कि जो गाड़ी पीछे है वो आपको प्रॉपरली दिखे, इसलिए जो है उसका इस्तेमाल किया जाता है। इंटरेस्टिंग फैक्ट है यहाँ पे रोल्स रॉयस के बारे में ये। उसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ, क्या दिखा रहा था मैं आपको, हाँ जी हाँ, यहाँ पे थे हम। सारे बटन्स जो हैं वो obviously one touch up down के साथ में आते हैं। विंडो जो है उसमें इंसुलेशन के लिए आप देख पा रहे हैं जो पेन दिया गया है वो इतना मोटा है, डबल ग्लेज विंडोज़ जो है वो यहाँ पे है सारी की सारी, जो कि ज़बरदस्त तरीके से जो है साउंड इंसुलेशन करती है। एंड ऑल्सो थोड़ी सी वो टिंटेड है ताकि आप धूप से भी आपका बचाव होता रहे। उसके बाद में थोड़ी चीज़ दिखाने के लिए मुझे फिर से खोलना पड़ेगा। मसाज के लिए आपको जो है कंट्रोल यहाँ दिया गया है, तीन लेवल से आप सेट कर सकते हैं। मेमोरी सीट फंक्शन वन और टू आपको यहाँ दिए गए हैं। ये जो आप देख पा रहे हैं जो सेकंड सीट है उसको कंट्रोल करने के ऑप्शन, एक्चुअली फोकस, ये जो आप देख पा रहे हैं सेकंड सीट है उसको कंट्रोल करने के लिए आपके पास में यहाँ पे बटन है। और ये आपके पास में एक डिसेंट सा ग्लव बॉक्स जो है वो यहाँ दिया गया है। काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी, कहीं पे भी टच कर लो। उसके बाद में इस तरफ टिपिकल रोल्स रॉयस के जो कंट्रोल दिए गए हैं Headlights के वो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं। ऑटोमेटिक साइड लाइट ऑन रखनी है आपको, हेडलाइट ऑन करनी है तो वो, और बंद करना है सब कुछ तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और इंटरनल लाइटिंग जो है उसका इल्यूमिनेशन आपको सेट करना है तो यहाँ से, और आपको जो है पार्किंग लाइट्स अगर आपको ऑन ऑफ करनी है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं, उसमें भी कोई जो है मतलब दो राय नहीं है। इंजन स्टार्ट स्टॉप, और ये आपके पास में जो शॉर्टकट है ये बेसिकली इंटेलिजेंस सेफ्टी जो है उसका शॉर्टकट है। गाड़ी में क्या क्या फीचर्स जो है सेफ्टी वाले चालू होने चाहिए, बंद होने चाहिए। नीचे पार्किंग ब्रेक होल्ड अगर आपको रखना हो ऑटो होल्ड ऑन तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद में ऑब्वियसली एक चीज़ यहाँ पे जो है ये प्रॉबेबली इस पूरी गाड़ी की वो चीज़ है जो कि आपको प्लास्टिक की और सबसे लो क्वालिटी की लग सकती है, बाकी इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है। और ये भी actually in terms of other car ये काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी की कही जाएगी। बट इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट जो है वो स्टीयरिंग का जब आपको करना हो तो आप वो इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद में आपके पास में क्या बचा, वेल, आपके पास में जो है स्टीयरिंग जो है उसमें क्या क्या फीचर्स दिए जाते हैं। एक तो ज़बरदस्त स्टीयरिंग है, थोड़ा सा थिक ये हो गया है इस पर्टिकुलर सीरीज़ टू के लिए। और सीरीज़ टू में इंटीरियर मतलब अंदर में एक और चेंजेस है, वो ये कि जो घड़ी है इसमें थ्री डी जो है उसका इस्तेमाल किया गया, डिज़ाइन का इस्तेमाल किया गया, तो वो थोड़ा सा वहाँ पे चेंज जो है इंटीरियर में हो गया है। अब आपको क्या क्या चीज़ें मिलती है, क्रूज़ कंट्रोल के सारे स्विचेस वगैरह जो है यहाँ पे दिए जाते हैं। उसके पास नीचे जो है ये भी kind of adaptive cruise control के ही फीचर्स है कि अगली गाड़ी कितनी दूर होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। ये जो आप पर्टिकुलर चीज़ें यहाँ देख पा रहे हैं सारी की सारी ऑडियो से रिलेटेड कंट्रोल्स हैं, चाहे वो वॉल्यूम कंट्रोल हो। नॉब की क्या अच्छी क्वालिटी है, मैं कितनी बार इस वीडियो में जो है अच्छी क्वालिटी वर्ड का इस्तेमाल करूँगा मुझे भी नहीं पता है, बट I think बहुत बार करूँगा क्योंकि हर जगह की बहुत ही बढ़िया क्वालिटी जो है वो आपको नज़र आती है। उसके बाद में आपके पास में इस तरफ ये देखेंगे तो ये इंडिकेटर स्टॉक है और आपको ऑटोमेटिक हेडलाइट ऑन करनी है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, जो कि जब रात होगी तब चली जाएगी। एक्चुअली मैं यहाँ पे करके इसको करके ऑटोमेटिक पे डाल भी सकता हूँ, नहीं जा रही, शायद ये रात होगी तभी ऑटोमेटिक वाली जो है चीज़ काउंट करेगी। उसके बाद में ये पर्टिकुलर जो बटन है जिससे जिसमें आप एक्चुअली BC लिखा हुआ देखेंगे, ये ऑब्वियसली आपका जो ट्रिप वगैरह जो है उसके बीच में आप टॉगल कर सकते हैं कि कहाँ क्या फ्यूल एफिशिएंसी आ रही है, टोटल ऑडोमीटर वगैरह कितना चल रहा है, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। आ, ये जो साइड है यहाँ पे आपके पास में अवेलेबल है गियर सेलेक्टर, आपको बेसिकली ड्राइव सेलेक्टर आप कह सकते हो कि रिवर्स ऊपर खींचो उसको, रिवर्स, न्यूट्रल और ड्राइव में आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जब भी आप रिवर्स में जाएंगे तो बहुत ही सुंदर 360 डिग्री कैमराज जो है वो ऑन हो जाएंगे, जिसमें आपको हल्का सा लेआउट को देख के BMW की याद आ सकती है, इस पर हम बाद में आते हैं। यहाँ पे लो मोड है जो, जो कि जब भी आप ड्राइव में डालने के बाद में लो में जाएंगे तो वो आपके ट्रांसफ़र केस में थोड़ा सा चेंजेस कुछ करता है, वो not transfer case really but transmission क्या करता है उसकी बात हम ड्राइव करते हुए करेंगे। ये जो पर्टिकुलर चीज़ आप देख पा रहे हैं ये इंडिकेटर सॉरी वाइपर कंट्रोल जो है वो है यहाँ पे। ऑब्वियसली रेन सेंसिंग वाइपर जो है वो आते हैं इसमें। उसके बाद में मैं हल्का सा AC ऑन कर लेता हूँ और आपको जो है MID की तरफ मैं ले चलता हूँ कि MID में क्या कुछ चीज़ें जो है यहाँ पर देखने को मिलती है। अब MID जो है वो तीन हिस्सों में बटी है। ये एनालॉग आपको लग रही है बट ये डिजिटल है। जी हाँ, ये कंप्लीट डिजिटल MID जो है वो आपके पास में यहाँ पे है और तीन हिस्सों में है और उसी तरीके से रहती है। कोई भी किसी भी तरीके का टैकोमीटर नहीं आता है, कोई भी RPM मीटर नहीं आता है, जो कि किसी भी रोल्स रॉयस कार्स में नहीं आता है। यहाँ पे पावर रिजर्व दिखाता है, जब आप पुश करते हैं तो बताता है कि कितनी और पावर जो आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, कितनी हंड्रेड परसेंट थी, आप बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट करते हैं तो वो प्रॉब्ली फोर्टी सिक्सटी समथिंग आ जाती है। ये आपके पास में स्पीडोमीटर है जो कि two hundred sixty kilometre per hour तक जो है वो यहाँ पर दिखा रहा है। और ये जो बीच में आप देख पा रहे हैं जो कि बता रहा है करंट स्पीड लिमिट जिस आप जोन में मैं हूँ उसकी। यहाँ पे आपके पास में जो है फ्यूल कितना है और टेम्परेचर क्या है वो दो वाइटल चीज़ें दिखा रहा है। ऊपर की तरफ जो आपके गियर सेलेक्ट हुए हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो आप यहाँ पे देख ही पाएंगे। उसके बाद में क्योंकि मैंने लो सेलेक्ट कर रखा था, लो आप हटाते तो हो जाता है। यहाँ पे आपके पास में अगेन कुछ ट्रिप रिलेटेड सेटिंग्स जो है वो आती है, कुछ कुछ चीज़ें आप यहाँ पे जो चेंज कर सकते हैं उसकी भी मैं अभी बात करूँगा। बट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि अगर आप यहाँ से नज़र डालें तो आपको एक ग्लास नज़र आता है जो कि मैं अभी टच कर पा रहा हूँ, जो कि मुझे रोकता है इस टच स्क्रीन तक पहुँचने में, ये जो आर्ट गैलरी है यहाँ तक पहुँचने में, इस घड़ी तक पहुँचने में। जी हाँ, एक प्रॉपर ग्लास जो है बीच में ऐड किया गया है, इसकी वजह से ये टच स्क्रीन नहीं है। इसको ऑपरेट कैसे किया जाएगा? वेल, वॉइस कमांड से आप चाहो तो ऑपरेट कर सकते हो, कुछ कुछ कंट्रोल जो यहाँ म्यूजिक के हैं उससे आप ऑपरेट कर सकते हो, और else you got the dial. और बहुत ही चंकी और अच्छी क्वालिटी का डायल है।
इनफैक्ट इस गाड़ी में जितने भी डायल है उनमें भी लेदर का इस्तेमाल किया गया है। जो आप यहाँ पे ये डायल देख पा रहे हैं जो कि एसी कंट्रोल्स का है उसमें लेदर है। जो ये डायल आप देख पा रहे हैं जिसमें अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये भी लेदर का इस्तेमाल किया गया है। तो लेदर जो है वो भर भर के इस्तेमाल किया गया है इस गाड़ी में। There is no doubt about it कि क्वालिटी जो है वो टॉप नॉच होनी चाहिए। तो अब बात करते हैं कि क्या क्या चीज़ें जो है इस पर्टिकुलर स्क्रीन में आपको देखने को मिल जाती है। वेल, मेन्यू सबसे पहले बाहर आ जाता हूँ मैं। कम्युनिकेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, थोड़ा सा बेटर एंगल में आपको दिखाता हूँ। कम्युनिकेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मीडिया रेडियो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आपके पास में ये जो अवेलेबल है नेविगेशन, इनबिल्ट नेविगेशन है आपको जो चलाना है। उसके बाद में माई व्हीकल कुछ सेटिंग्स है जो जिसमें अभी ले जाता हूँ। एप्लीकेशन यहाँ पे है, नोटिफिकेशन यहाँ पे, कम्युनिकेशन पे अगेन में चीज़ें आगे हैं मामला। तो यहाँ पे माई व्हीकल्स में क्या क्या है, व्हीकल सेटिंग्स पे है जिसमें lights, door, keys, intelligence safety जो कि एडास वगैरह वाली चीज़ें हैं वो यहाँ पे अवेलेबल है। Steering wheel vibration, steering speed limit assist, यहाँ पे speed warning, attentiveness assistance, no change लगी है, स्टेबिलिटी कंट्रोल ऑन करना है नहीं करना। By the way stability control जो है वो आपको शॉर्टकट कहीं नहीं मिलता है, जो करना है वो आपको यहीं से करना है। हाउ एवर आप कुछ चीज़ों के शॉर्टकट बना सकते हो जिस पर अभी आता हूँ मैं। पार्किंग आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये पार्किंग में automatic PDC activation, cross traffic alert वगैरह जो है ये स्टैंडर्ड आते हैं इस गाड़ी में ये फीचर्स। यहाँ पे सीट कंफर्ट जो है उसमें ड्राइवर सीट और पैसेंजर सीट जो है उसकी मसाज वगैरह जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सॉरी सीट पोजीशन यहाँ पे, सीट मसाज भी यहाँ पे, दोनों चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती है। क्लाइमेट कंफर्ट, व्हीकल ट्रैकिंग जो कि vehicle can be located online और नॉट, वो आप यहाँ से चालू बंद कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप बाहर आते हैं तो सिस्टम सेटिंग्स है जिसमें basically mobile devices, headphone, wireless charging tray, इन सब की सेटिंग जो है यहाँ पे है कि आ, कुछ और टच पैड जो है उसकी सेटिंग भी यहाँ पे है कि टच पैड पे क्या लिखना है, कैसे लिखना है, वो चीज़ें आप सेट करना चाहो तो वो यहाँ पे हो सकती है। डिस्प्लेज की सेटिंग्स है, हेड्स अप डिस्प्ले जो कि इसमें आती है वो उसकी एडजस्टमेंट वगैरह आप यहाँ से कर सकते हैं। कंट्रोल डिस्प्ले जिसकी मैं बात कर रहा था वो आपके पास में आती है, अभी कंट्रोल डिस्प्ले की ब्राइटनेस वगैरह जो है वो यहाँ सेट कर सकते हैं। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जिसकी मैं बात कर रहा था एक्चुअली, उसमें ट्रैफिक साइंस दिखानी नहीं दिखानी है, स्पीड लिमिट एग्जिट दिखानी नहीं दिखानी है, ऑन बोर्ड कंप्यूटर जो है उसको आपको रीसेट करना है या टोटल रेंज वगैरह दिखानी है, उसमें रीसेट तो नहीं, रीसेट तो वहीं से होता है बटन से, बट टोटल रेंज वगैरह या क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिखानी है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में date and time, units, units में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं चेंज करता हूँ, कंजप्शन को के एम पी एल में कर देता हूँ। उसके बाद में आपके पास साउंड, नोटिफिकेशन साउंड, इस गाड़ी का म्यूज़िक सिस्टम भी बहुत ज़बरदस्त जो है वो यहाँ पे दिया जाता है और वो आप कुछ और उस तरीके उसको यहाँ पे सेट कर सकते हैं। Popup, software update, getting started, data privacy, सब चीज़ें जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। पीछे आता हूँ मैं, Spirt Of Ecstasy, x lower करनी है, रेज करनी है, ऑटोमेटिक रखना है। उसके नीचे एक लाइट जो है वो भी आती है, वो आपको ऑन रखनी है या ओनली when stationery या चलते वक्त भी ऑन रहनी चाहिए, वो सब चीज़ें जो है आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। Amazing level of customization. Driver की प्रोफाइल्स, कौन ड्राइवर चला रहा है, क्या चला रहा है, उसके हिसाब से काफ़ी एडजस्टमेंट यहाँ पे हो जाते हैं। Seats, मिरर्स वगैरह, टेम्परेचर वगैरह। यहाँ पे व्हीकल स्टेटस जो है वो है, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जो है, ओ एक्चुअली यहाँ पे आ, मैं कुछ चीज़ें सेट करने वाला था, हाँ तो ये आपके पास में व्हीकल स्टेटस जो है वो आपको यहाँ पे इंजन लेवल, आपको oil level, engine oil level, tyre pressure monitoring system, कुछ notification, service requirement, tele service call वगैरह वगैरह जो है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ड्राइविंग इन्फॉर्मेशन अगेन आपका ट्रिप वगैरह रीसेट आपको करना हो, और एक हैंडबुक जो है वो भी आपको यहाँ पे डिजिटल वाली मिलती है। ये कंट्रोल जो है आपको मोटा मोटी यहाँ पे है। एप्पल कारप्ले इसमें आता है, हालांकि आपको जो है वो एज एन एड ऑन जो है वो आता है। इस पर्टिकुलर गाड़ी में एप्पल कारप्ले ऐड किया गया है, जो है दिया जाता है। यहाँ पे आपके पास इस गाड़ी में एक्चुअली काफ़ी एड ऑन्स है जिनकी भी बात जो है जब जैसे याद आएगा वैसे करूँगा। जैसे ये गैलरी जो है वो चूज़ की गई है तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। कई चीज़ें हैं जो कि एड ऑन नहीं होनी चाहिए लेकिन एड ऑन सिस्टम में आती है और इस गाड़ी में भी नहीं है, उनकी भी मैं बात करूँगा। बहुत चीज़ें भाई बात करने के लिए, आप तसल्ली से देखो इस गाड़ी को। उसके बाद में स्टील का प्रॉपर यहाँ पर इस्तेमाल किया गया, गजब शाइनी मेटल, बढ़िया आवाज़ जो उनसे आती है ये आप देख पा रहे हो। यहाँ पे हर जगह जो है बहुत ही गजब quality, again I am saying it. यहाँ पे आपके पास में वॉल्यूम नॉब है, हैजार्ड लाइट जो है वो ऑन रखनी है, लॉक अनलॉक आपको करना है तो उसके यहाँ पे है। ये प्लंजर्स दिए गए हैं जो कि एयर फ्लो को जो है बंद कर देते हैं, कम्प्लीटली ब्लॉक कर देते हैं। ये वो शॉर्टकट्स है जिनकी मैं बात कर रहा था, टच बेस्ड कंट्रोल है। जी हाँ, ऐसे आप घुमाएंगे तो आप ये देख पा रहे हैं यहाँ पे घूम रहा है। एट नंबर शॉर्टकट जो है वो बाय फैक्ट्री जो है Spirt Of Ecstasy को लोअर या अप करना हो तो उससे आता है। तो मैं आप अभी तो आप देख ही नहीं पा रहे होंगे स्पिरिट ऑफ, हाँ ये देखो वो आगे Spirt Of Ecstasy वो वापस नीचे चलेगी। आई रेज इट, जो कि अभी यहाँ पे रेज हो गई है। अब ये चीज़ें जो है आप यहाँ से करते हो, आप चेंज भी इसमें ऑब्वियसली कर सकते हो। ये पर्टिकुलर जो बटन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, I don't think यहाँ आप देख पा रहे हैं, ये एक्चुअली डिस्क, अगर C D disc, C D D V D जो है आप डालने हैं तो उसके लिए है। अभी भी दिया जाता है, कोई यूज़ करता नहीं करता I don't know, मुझे नहीं लगता कोई भी इसको यूज़ करता है। बट इस गाड़ी में दो आते हैं, पीछे भी एक आता है, उसकी भी बात करेंगे। रेडियो के कंट्रोल्स आपके पास में यहाँ पे है, आ, आपको म्यूज़िक वगैरह जो है आगे पीछे करना उसके कंट्रोल्स यहाँ पे है। ये बटन किस काम का है भाई, जब आप इसको दबाएंगे तो आपके पास में यहाँ पे जो है ये ग्लव बॉक्स खुल जाएगा, जो कि दूसरा ग्लव बॉक्स है, एक और ग्लव बॉक्स है। इसमें आपको एक यूएसबी जो है टाइप ए मिलती है, इस गाड़ी में कहीं पर भी टाइप सी नहीं मिलती है, जो कि एक लिए एक अच्छी अच्छी बात नहीं है। बट एक डिसेंट साइज़ का ग्लव बॉक्स आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसको मैं बंद कर देता हूँ और दूसरा ग्लव बॉक्स जो है वो यहाँ नीचे मिलता है, जिसमें फायर एक्सटिंग्विशर यहाँ पे लिखा हुआ है। रोल्स रॉयस फैक्ट्री से जब भी गाड़ी आती है उसके साथ में एक लेटर देता है जिसमें लिखा होता है कि कितने किलोमीटर उन्होंने ऑडो पे क्लॉक किए हैं और आपको गाड़ी कितने किलोमीटर में मिलेगी। This motor car has been personally road tested by an authorised Rolls Royce test driver over the distance of 51 kilometre, जो कि यहाँ पे मेंशन है। अब हम जो है आते हैं इधर, आपके पास में कुछ और कंट्रोल्स जो मैंने छोड़ दिए थे। आ, ये एसी नॉब्स है, कोई भी ऐसा मतलब वन टू थ्री फोर टाइप नहीं है। Rolls Royce does it very differently. Soft, medium, high, max, ये कंट्रोल्स आपके पास में यहाँ पे है। ब्लोअर के अगर आपको टेम्परेचर एडजस्ट करना है, दो आ, जो है डायल्स आपके पास इधर है।
जिसमें आपको कोई समझने में दिक्कत नहीं होगी कि इधर ये बता रहा है कि हॉट, इधर ये बता रहा है कोल्ड, आपको दोनों तरफ का कोल्ड रखना है तो ऊपर नीचे का वो रख सकते हैं। उसके बाद में ये जो कंट्रोल है इसमें I don't know आप देख पा रहे हैं नहीं देख पा रहे हैं कैमरा में, बट इधर और इधर दो कंट्रोल्स दिए गए हैं। ये हीटेड Seats के कंट्रोल है और आपके पास में कोल्ड सीट, अगर वेंटिलेटेड सीट जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी में नहीं है, जब होती तो उसके कंट्रोल जो है यहाँ पे दिए जाते, यहाँ पे एक बटन उसका ऐड किया जाता। हीटेड स्टीयरिंग आपके पास में यहाँ पे एक ही लेवल है ऑब्वियसली उसका, और आपके पास में यहाँ पे जो है दूसरी साइड पैसेंजर की जो Seats है उसके कंट्रोल है और पैसेंजर का दूसरा क्लाइमेट कंट्रोल जो है वो यहाँ पे बेसिकली दिया गया है। AC off, internal recirculation, rear defogger, mirror defogger और आपके पास में Front डिफॉगर के कंट्रोल यहाँ पे है। इसको पुश करिए and you will have a space जिसमें आप तीन मोबाइल फ़ोन तक डाल सकते हैं। थोड़े पतले मोबाइल फ़ोन है तो चार भी आ सकते हैं, थोड़ा सा Space इधर भी रह जाता है। और अगेन यहाँ पे जो है सॉफ्ट फैब्रिक जो है उसका इस्तेमाल किया गया है, तो किसी भी तरीके की कोई भी रैटलिंग नॉइज़ वगैरह आने का चांस ही नहीं है। यहाँ पे एक और Space दिया गया है, कभी Space जो कि अगेन नीचे तक है और अगेन उसको जो है एक सॉफ्ट फैब्रिक में जो है कवर किया गया है। Then there is one more space यहाँ पे जो कि एक तरीके से कप होल्डर या बॉटल होल्डर है और वो भी अगेन ये मेटल है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी यहाँ पे है। ग्लास होने की वजह से स्क्रैचेस यहाँ पे भी नहीं आएंगे। ये भी जो है किसी तरीके से इन मतलब एकदम से तो स्क्रैच नहीं कैच करेगा, बट ऑब्वियसली यहाँ पे आप कस्टमाइजेशन कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी विनियर चाहिए, वुड वगैरह कुछ चाहिए तो वो भी आप यहाँ पे लगवा सकते हैं, जो कि मोस्टली ओनर्स लगवाते हैं। ये आपके पास में एक डायल है जो कि एक्चुअली बंद रहता है, बट आप जब इसको प्रेस करेंगे तो डायल यहाँ से बाहर आ जाता है। ये डायल क्या करता है, वैसे तो मोस्टली लोगों को लगेगा कि यहाँ से गियर पोजीशन वगैरह सिलेक्शन होता है, नहीं, ये वही डायल है जिससे मैं ये स्क्रीन आपको कंट्रोल करके दिखा रहा था। Menu, communication media, map, navigation के कुछ शॉर्टकट्स, बैक और ऑप्शन का बटन यहाँ पे, Spirt Of Ecstasy आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये आपके पास में पार्किंग चाइम, गाड़ी को एयर सस्पेंशन दिए जाते हैं तो एयर सस्पेंशन हाइट लो और अप करनी है तो वो आप यहाँ से जो है वो कर सकते हैं। उसके बाद में आपके पास में ये गाड़ी के कैमराज अगर आपको देखने हो तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं, मतलब इसको दबाएंगे तो बेसिकली कैमरा जो है यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। अच्छी क्वालिटी की है कैमरा के, दिन और रात में किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो आप देख पा रहे हैं कभी होल अगेन बड़ा सा है, एक 12 वोल्ट का डीसी सॉकेट यहाँ पे है। उसके बाद में एक यूएसबी ए यहाँ पे आपको दी गई है। आई डाउट आपको दिख रही है या नहीं दिख रही है, बट एक लाइट यहाँ पे है। वायरलेस चार्जिंग जो है वो आपको यहाँ दी गई है। अगेन यूएसबी सी नहीं मिलती है। और जब आप हीटेड Seats ऑन करते हैं तो ये आर्मरेस्ट वगैरह जो है वो भी यहाँ पे हीट मतलब उनमें भी जो है वो भी थोड़े से गर्म होती है। ऊपर की तरफ आते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें। लाइट्स आपको कंट्रोल जो है वो मिलता है और कुछ चीज़ें आप यहाँ देख पा रहे हो, एसओएस बटन है यहाँ पे और एक्चुअली लाइट मैं करता हूँ बंद, तो लाइट जब मैं बंद करूँगा तो you will realise कि यहाँ पे कुछ और कंट्रोल्स हैं जो कि एक्चुअली स्टार लाइट के कंट्रोल्स है, जो स्टार लाइट रूफ है उसके कंट्रोल्स हैं, जो कि अभी एक्चुअली आप देख ही पा रहे हैं। दिन में भी ये दिख जाती है। ये तो चलो परफोरेटेड लेदर का ब्लैक कलर का रूफ लाइनर है, अगर वाइट कलर का रूफ लाइनर हो तो भी आपको दिख जाएगी, इतनी ब्राइट जो है ये एलईडीज़ हैं। एंड रोल्स रॉयस कस्टमाइज़ कर सकता है इसको आपके लिए, जिस दिन आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ हो, जैसे मेरी डेट ऑफ बर्थ 18 दिसंबर 1993 है, तो उस दिन आ, किस तरीके से जो है स्टार्स दिख रहे थे वो आपको उसी पैटर्न को जो है यहाँ पे बना के दे सकते हैं। उसके बाद में ऊपर की तरफ कुछ और कंट्रोल्स भी हैं जो कि लाइट से जुड़े हुए कंट्रोल। अगर आप ये पर्टिकुलर बटन जो है ये दबाएंगे तो सिर्फ आगे की जो हिस्सा है लाइट वो इल्यूमिनेट होगा। अगर आप ये दबाएंगे बटन यहाँ पे तो ये जो रीडिंग लैम्प ये जलेगा, और अगर आप ये पर्टिकुलर बटन दबाएंगे तो सारा इल्यूमिनेशन जो है वो यहाँ पे हो जाएगा, जिस पे मैं अभी छोड़ देता हूँ। अब आपके पास में यहाँ पे वैनिटी मिरर विथ <laughs> यहाँ पे आपके पास में लाइट भी है, हाय हेलो। लेकिन असली टेस्ट इस गाड़ी का, you know what I am going to do भाई। oh, मुझे ऑलमोस्ट लगा कि एक्सटेंड नहीं होता है, बट ये एक्सटेंड यहाँ पे होता है, which is a good thing driver और पैसेंजर के लिए। uh, इसके बाद में आपके पास में ये जो देख पा रहे हैं बहुत ही कड़क, बहुत ही स्ट्रॉन्ग, किस तरीके से मैं आपको दिखाऊं, थोड़ा सा एडजस्टमेंट नहीं हो पा रहा है प्रॉपरली, बट काफ़ी बढ़िया जो है आपके पास में ग्रैब हैंडल्स जो है वो दिए गए हैं। ग्रैब करने के लिए आपके पास ये भी है, आप जब अगर बेसिकली दरवाज़ा आपने खोला है और अगर आप इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं या वेरी क्लोज कि आप ये ऐसे पकड़ के मुझे बंद करना है, तो उसके लिए जो है यहाँ पर ये चीज़ दी गई है। उसके बाद में और क्या क्या चीज़ बची जो मैंने आपको यहाँ पे Front में दिखानी थी और अभी तक नहीं दिखाई है, I don't think so, बहुत सारी चीज़ें दिखा दी है मैंने एक्चुअली आपको। ये प्लंजर्स मुझे गजब लगते हैं भाई, बहुत ही ज़बरदस्त उम्दा क्वालिटी के प्लंजर्स यहाँ पे लगते हैं। अब सीट जो है उसको मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर लिया है, तो कुछ चीज़ जो है सीट एडजस्टमेंट वगैरह के बारे में मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद में मैं Rear सीट पर लेके चलता हूँ जो कि असली एक्सपीरियंस है। यहाँ पे आपके पास में सीट के मल्टीपल एडजस्टमेंट है, लंबा सपोर्ट हुआ, चाहे वो रिक्लाइन विक्लाइन हुआ, चाहे वो आपके पास में जो है थाई सपोर्ट हुआ, सब आप एडजस्ट कर सकते हो। बट यहाँ पे नीचे की तरफ जो कारपेट दिया गया है वो भी अपने आप में यूनिक है। एक तो सॉफ्टेस्ट तो थ्रू आउट है, मतलब उसकी तो कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ तक जो है लेदर का इस्तेमाल किया गया है। But this is the important thing, यहाँ पे थोड़ा सा आपको ड्राइवर एरिया के लिए जो है एक तरीके से व्यू का इस्तेमाल किया गया है। बट मैं आपको इसके बारे में जो है पीछे जाके बताता हूँ, मतलब बेसिकली जहाँ पे ओनर्स बैठेंगे उस जगह जाके बताता हूँ। दरवाज़ा जो है यहाँ पे बंद हो रहा है और the seat where people who owns the car will be sitting. जी हाँ, क्या एक्सपीरियंस यहाँ का है वो बताता हूँ। सबसे पहले ऑब्वियसली रोल्स रॉयस है तो अम्ब्रेला जो है वो होना ज़रूरी है, और दोनों दरवाज़ों में जो है आपको प्रॉपर अम्ब्रेला जो है मिलता है, और इस अम्ब्रेला पे भी जो है रोल्स रॉयस का <laughs> लोगो यहाँ पे आता है। However this is not self levelling, अगर आपने नोटिस नहीं किया हो तो ये सेल्फ लेवलिंग जो है आपके पास में कैप से हमेशा रोल्स रॉयस का लोगो जो है वो अपराइट ही यहाँ पर रहेगा, हर रोल्स रॉयस गाड़ी में आपको मिलता है। बाय the way एक चीज़ दिखाना मैं भूल गया आपको, यहाँ पे लास्ट we twelve engine में से है और लास्ट पेट्रोल जो है वो यहाँ पे। ओ नाइस क्वालिटी भाई, बहुत ही चंकी ज़बरदस्त क्वालिटी इस पर्टिकुलर नॉब की यहाँ पे है। E five, E ten, E twenty five जो भी पेट्रोल आप इसमें डाल सकते हो वो बताया गया है। और आ, ये वो चीज़ है जिसकी मैं बात करने वाला था। काफ़ी ज़बरदस्त लैम्प्स वूल का बना हुआ है, जिस पे आप देख ही पा रहे हो, जर्मनी में बना हुआ है। बहुत ही उम्दा क्वालिटी, आपका हाथ लिटरली आपके फीट इसमें जो है पूरे सिंक हो जाते हैं, इतना ज़बरदस्त गहरा और इतना कम्फी जो है ये यहाँ पे है। बट एक चीज़ नोटिस की, ये पैटर्न ये ऊपर क्यों हो रखा है? वेल, मैं कुछ करके दिखाता हूँ आपको। ये देखो, जी हाँ, यहाँ पे फुटरेस्ट का एडजस्टमेंट जो है अनलाइक किसी कुछ गाड़ियों में जो यहाँ पे आता है, ये फुटरेस्ट का एडजस्टमेंट यहाँ से होता है। एंड यहाँ पे भी जो है इस्तेमाल किया गया है क्रोम का, ये मेटल नहीं है क्रोम है। और ये एसी वेंट्स जो है वो यहाँ पे आपके पास में है। और ये प्लंजर्स जो है वो इन पर्टिकुलर वेंट्स को कंट्रोल करते हैं। दो वेंट्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। Again proper steel, proper metal जो है उसका इस्तेमाल किया गया है। अब मैं चलता हूँ अंदर और पीछे क्या क्या चीज़ें हैं उसकी बात जो है वो हम करते हैं। जब यहाँ पे ओनर बैठ जाएंगे तब ऑब्वियसली ड्राइवर जो है वो दरवाज़ा बंद कर देंगे, बट अगर जस्ट इन केस ओनर खुद करना चाहे तो आपके पास में अगेन यहाँ पे जो है डोर बटन ये देख ही पा रहे हैं, अ, थोड़ा सा बेहतर दिख जाए, ये डोर बटन जो है वो आपके पास में यहाँ पे, the problem again remains the same कि इसको दबा के रखना पड़ता है तब जाके जो है वो दरवाज़ा <laughs> अंदर आता है, एक बार में दबाने से वो काम नहीं करता है। There is one more problem जो मैं आपको Rear सीट पे बैठते ही बताना चाहता था, वो ये कि यहाँ पे किसी भी तरीके का कर्टन नहीं आता है। एज एन ऑप्शन आप लगवा सकते हैं बट आता नहीं है स्टैंडर्ड, जो कि एक्चुअली Phantom जैसी कार में स्टैंडर्ड होना चाहिए था। बट अभी बात करते हैं क्या क्या Amenities जो है पीछे मिलती है। सबसे पहले Amenities में आपके पास में स्पेस क्या है जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है उसकी बात कर लेते हैं। ज़बरदस्त स्पेस आपके पास में यहाँ पे है, जबकि ये शॉर्ट व्हील बेस वर्जन है। लॉन्ग व्हील बेस में और ज़्यादा स्पेस जो है आपके पास में, यानी एक्सटेंडेड व्हील बेस में और ज़्यादा ऑप्शन जो है आपके पास में, स्पेस जो है आपके पास में होता है। आ, हो सकता है Seats थोड़ी सी और ज़्यादा बड़ी हो सकती थी और ज़्यादा कम्फी हो सकती थी, बट क्योंकि मैं एक्सटेंडेड व्हील बेस में नहीं बैठा हूँ तो मैं ये नहीं कह सकता उसमें कंफर्टेबल ज़्यादा आती है, बट I think उसकी ज़्यादा बेटर आती है क्योंकि उसमें नीचे जो है काफ सपोर्ट भी आता है, तो Seats जो है वो डेफिनेटली थोड़ी सी और बेहतर यहाँ पे हो सकती थी। हाउएवर क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। क्रोम अगेन हर जगह यहाँ पे टील कलर जो है उसका इस्तेमाल किया गया है। बीस्पोक ऑडियो ये आप ओपन करिए, आपके पास में यहाँ देख पा रहे हैं ट्वेल्व वी का सॉकेट जो है वो है, जो कि यूजुअली टिपिकली Rolls Royce में सिगरेट लाइटर होता था, यहाँ पे एस्ट्रे आपके पास में होती थी। However this can also be removed, अगर आपको एम्प्टी करना हो तो वो आप यहाँ पे इसको जो है एम्प्टी कर सकते हैं। और uh, हर जगह अगेन कलर जो आप देख ही पा रहे हैं कौन सा इस्तेमाल किया गया है। I think ये रेड लग रहा होगा आपको कैमरे में, but this is not red, ये काइंड ऑफ पिंक का एक शेड है। uh, ये तो मरून लग रहा है, ये रेड लग रहा है। This is not red honestly, camera पता नहीं क्या कर रहा है, थोड़ा सा अलग कलर जो है यहाँ पे है। uh, किसी भी जगह पे एक्चुअली अब मैं देख रहा हूँ कैमरा में हर जगह रेड लग रहा है, शेड आपको दिख रहा होगा यहाँ पे पिंक सा कलर का, ऐसा एक्चुअली रियल लाइफ में दिख रहा है, काफ़ी अलग काफ़ी सुंदर दिख रहा है। एनीवे यहाँ पे आपके पास में एसी का ब्लोअर का कंट्रोल है। अगेन सॉफ्ट पे मैं कर देता हूँ, सॉफ्ट हवा जो है वो यहाँ से फ्लो होने लग जाएगी। आपको क्या टेम्परेचर रखना है वो आप यहाँ पे डायल से रख सकते हैं। सीट हीटिंग और सीट वेंटिलेशन जो है वो यहाँ पे है। इस गाड़ी में वेंटिलेशन पैकेज नहीं है तो वेंटिलेशन नहीं है। यहाँ पे आपके पास में जो है one touch up down again. उसके बाद में कोई भी चीज़ नहीं है। जो चीज़ बची है वो एक्चुअली मैं खोल के दिखाऊँ या ऐसे दिखा दूँ आपको, ऐसे दिखाता हूँ, मतलब मेमोरी वन टू और ये मसाज फंक्शन जो है ऑन करना है वो जो कि ऑन मैं कर लेता हूँ यहाँ पे। और नीचे की तरफ स्पेस है काफ़ी ज़्यादा।
अब आपको मिलता है एक और चीज़, यहाँ पे ट्रे मिलती है, नीचे की तरफ मैगजीन होल्डर मिलता है। हाउएवर आप जो है अब ट्रे को कहाँ से ओपन करेंगे, सिर्फ आपको ट्रे ओपन करनी है तो आप जो है ये बटन दबाइए, आपके पास में ट्रे जो है वो ओपन हो जाएगी और आप उस ट्रे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगेन शाइनी जो है मेटल, शाइनी सरफेस यहाँ पे जो दिया गया है, मेटल का इस्तेमाल यहाँ किया गया है। ये आपकी स्क्रीन है, बट ये ऐसे नहीं खुलेगी, आपको जो है खोलने की ज़रूरत भी नहीं है ऐसे। आपके पास में कुछ चीज़ें यहाँ पे देखिए, कुछ कंट्रोल्स है वो यहाँ पे सिंपली इसको प्रेस करिए, एक और डायल जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसमें आपको राइट और लेफ्ट दोनों स्क्रीन खोलने का ऑप्शन दिया गया है। दोनों में एक साथ खोल लेता हूँ। यहाँ पे <laughs> राइट तो खुली नहीं, सॉरी लेफ्ट तो खुली नहीं। तो ये जो पर्टिकुलर स्क्रीन है ये आपके सामने आ जाती है, ट्रे खुलती है, स्क्रीन आपके सामने आती है। However this is not a touch screen again. Why this is not a touch screen I don't know, but again ये जो नॉब यहाँ पे है, बेसिकली ये जो नॉब है इससे आप यहाँ पे चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं, जिस भी स्क्रीन पे सेलेक्टेड है उस पर स्क्रीन पे। अगेन सेम चीज़ें कम्युनिकेशन में, radio, media, navigation, my vehicle, my vehicle की कई सेटिंग जो है आप यहाँ से कर सकते हैं, seat comfort, system settings, mobile, headphone, owners handbook वगैरह वगैरह जो है चीज़ें आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे बैठ के जो है कई चीज़ें बेसिकली मीडिया वीडिया जो है वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। DAB audio, media, C D, Blu-ray, screen mirroring आपको करनी है, यूएसबी आपको जो है कनेक्ट करनी है, एचडीएमआई आपको कनेक्ट करनी है, वो सब आप यहाँ पे कर सकते हैं। हाउएवर मेरे को तीन दिन हो गए, मुझे पता नहीं एचडीएमआई कनेक्ट कहाँ से होती है। There is no, honestly there is no port जहाँ से एचडीएमआई कनेक्ट होने का मुझे अभी तक कुछ सोर्स मिला हो। उसके बाद में आपके पास में स्क्रीन सिंपली आप बंद कर सकते हैं और uh, जब आप बंद करेंगे स्क्रीन को, एक्चुअली बंद करने का ये, हाँ, बंद करने के लिए थोड़ा लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है तब जाके बंद हो जाता है। स्क्रीन जब आप बंद करेंगे उसके बाद में मैं आपको यहाँ को दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आपके पास में अगेन दो कप होल्डर्स या बॉटल होल्डर जो है वो दिए गए हैं और आपके पास में यहाँ पे प्लंजर्स के साथ में फिर से आपको अवेलेबल है मेटल। मुझे हर जगह मेटल को ऐसे दबा दबा के आवाज़ आपको सुनाने में मज़ा आ रहा है। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे टेक्निकली अवेलेबल होना चाहिए था एच डी, ओ फाइनली खुल गई। मैं ना इसको पहले दिन मैंने आके खोला था because I knew H D M I वगैरह यहीं होगी, बट ये ओपन नहीं हो रहा था, बट आज फाइनली ओपन हो गया। और यहाँ पे एक और चीज़ जो है वो शायद, चलो ये पोर्ट में तो यहाँ कुछ नहीं है, लेकिन एक टाइप ए और एक एच डी एम आई आप यहाँ पे देख पा रहे हैं और दोनों तरफ हेडफोन जैक जो है वो भी आपको यहाँ दिए गए हैं। थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, headphone jack, H D M I वगैरह सब यहाँ पे दिए गए हैं। ये आपका 12 वोल्ट का एक और सॉकेट जो है वो आपके पास में यहाँ दिया गया है। सिंपल सी चीज़ें हैं, आप इसको ऑब्वियसली बंद भी यहाँ पे चाहें तो कर सकते हैं, जिस तरीके से अगेन बढ़िया से नीटली फिनिश हो जाता है, किसी भी तरीके कोई एक्सपोज चीज़ नहीं रहती है। ये बटन दबाने से जब ये खुला था तो ये बटन से क्या होगा, वेल, यहाँ पे आपके पास में एक और स्पेस है जिसमें ये जो पर्टिकुलर नीचे दिया गया आ, मतलब बेसिकली बेस यहाँ दिया गया, ये डिपेंड करता है कि आपने ऊपर क्या कलर सेलेक्ट किया है। तो अगर यहाँ ब्लैक है तो यहाँ पे भी ब्लैक है, अदरवाइज़ यहाँ ऊपर जो वाइट कलर होगा वो यहाँ पे भी वाइट है तो वाइट हो जाएगा। अगेन एक ट्वेल्व we socket जो है वो आपको यहाँ दिया गया है और यहाँ पे किसी भी तरीके का यूएसबी जो है वो नहीं है। एक्चुअली वो यूएसबी मुझे आज ही दिखी है ऑनेस्टली, जो अभी वीडियो बनाते वक्त दिखी है। पहले पता होता तो मैं वहाँ पे कुछ कुछ चार्ज कर लेता यार अपनी चीज़ें। Here are some more buttons जो कि अगर आपको ये टू दबाएंगे तो आप बेसिकली ये आगे वाली सीट जो है उसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे भी आपको एडजस्ट करना हो तो आप इसको ऑल the way आगे ले जा सकते हैं, अपने हिसाब से कंफर्टेबल स्पेस बना सकते हैं। और थोड़ा सा जो एक्सटेंडेड व्हील बेस है उसमें और आगे जाती है सीट, बट यहाँ पे इतनी ही जाती है। इस, उसके बाद में आप अपनी सीट एडजस्ट करना चाहें तो वो अभी भी आप यहाँ से कर सकते हैं इन्हीं कंट्रोल से। जो इधर वाला पैसेंजर है उसके लिए कंट्रोल्स यहाँ दिए गए हैं। उसके बाद में आपके पास में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है, फ्रिज, जो कि स्टैंडर्ड है यहाँ पे, और वो फ्रिज जो है शैम्पेन होल्ड करने के लिए यहाँ पे दिया गया है। आपके पास में शैम्पेन बॉटल जो है वो यहाँ पे आप टक कर सकते हैं। अभी वो अवेलेबल नहीं है, इसमें नहीं रखी हुई है फिलहाल के लिए। इसमें एक बॉटल रखी है जो कि I don't know किसने रखी है, but there is a water bottle. Again आप देख पा रहे हैं मिरर जो है वहाँ पे भी लगा हुआ है, और दो लेवल्स तक जो है उसका एडजस्टमेंट भी यहाँ पे हो जाता है, डिपेंडिंग कि आप आ, कौन सी शैम्पेन है आपके पास में, उस हिसाब से आप यहाँ टेम्परेचर जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे इस फ्रिज को कम्प्लीटली बंद रखना हो तो वो भी कर सकते हैं। In fact this Phantom can sit five people, तो अगर आपके पास में कोई और पांचवा बंदा भी है तो सिंपली इसको जो है यहाँ पे बंद कीजिए और वो पांचवा बंदा यहाँ पे बैठ जाएगा। How comfortable they will sit, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है भाई। तो भैया मेरे लायक तो अच्छा खासा Space है, एक छः फुट का बंदा भी जो है यहाँ पे बैठ सकता है, there is no doubt about it. अच्छा खासा शोल्डर रूम है, बढ़िया Space है, पांच लोग बैठेंगे तो तीन बड़े लोग पीछे नहीं बैठ सकते हैं। टिपिकल स्टेटमेंट हर ऑटोमोबाइल जर्नलिस्ट ने दुनिया भर की कार्स के लिए मारा है, यहाँ पे भी वही सीम है, चार लोग बहुत ही कंफर्टेबली बैठते हैं और पांच लोगों के लिए प्रॉब्लम होगी। कुछ और चीज़ें जो मुझे आपको दिखानी है वो है यहाँ पे, जो पूरा सही टाइम पे सही नहीं दिखा पाया था मैं आपको, यहाँ दिख रही है अभी आपके पास में ये फुटरेस्ट का एडजस्टमेंट जो वो कर रहा था यहाँ से होता है। वॉल्यूम अप एंड डाउन, जी हाँ पूरी गाड़ी में जो सिस्टम चल रहा है म्यूजिक उसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है डोर आपको खोल बंद करना हो तो वो यहाँ से होता है, खुलता नहीं है बाय the way से। ये जो आप देख पा रहे हैं दो लाइट्स जो है वो यहाँ दी गई है। अगेन आपके पास में यहाँ पे ये मिरर दिया गया है जिसमें आप जो है मेरा खूबसूरत हाथ देख सकते हैं, बेचारा तो नहीं देख सकते हैं। और ये अगेन दिए गए हैं आपके पास में ग्रैब करने के लिए यहाँ पे। और क्या कंफर्टेबली खुलता है भाई ये, बहुत मतलब जस्ट सी दी ऑपरेशंस, बहुत ही बढ़िया। एनीवे यहाँ पे आपके पास में एक मिरर है जो कि अलाइन नहीं होता है, थोड़ा सा थोड़ा सा इस तरफ रह जाता है, so you have to come like this. और ये अगेन लाइट्स वगैरह जो इसमें दी जाती है, और जब आप बंद करते हो तो बंद उसकी लाइट्स हो जाती है। स्टारी स्टारलाइट रूफ जो है उसकी स्टारी रूफ जो है उसके कंट्रोल यहाँ पे है। अगर आपको ऑक्सीलेशन डिम या ब्राइट करनी हो, बंद करने हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। और लाइट्स वगैरह के कंट्रोल जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलते ही हैं। मैं आपको इसका एक अच्छा सा वीडियो दिखाऊँ, नाइट में कैसा दिखता है, जस्ट वॉच इट. तो पीछे ये सब चीज़ें हैं, ये सब एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे है, जिस तरीके का ओवरऑल लग रहा है। अब इस गाड़ी को चला के देखता हूँ, जो यहाँ बैठेगा उसको क्या एक्सपीरियंस लगेगा। ओके जी, शुरुआत करते हैं। फ़ोन्स जो डालने की जगह बता रहा था उसमें फ़ोन्स जो है फिट कर देते हैं। एप्पल कारप्ले कनेक्टेड है, डेस्टिनेशन मेरी सेट है और मैं भी सेट हूँ चलने के हिसाब से कि क्या कुछ चीज़ें जो है करनी है।
Uh, सबसे पहले पावर फिगर्स मैं आपको अभी बता देता हूँ, उसके बाद में मैं बताता हूँ कि क्या uh, मायने हैं उन पावर फिगर्स के। 543 हॉर्स पावर और 900 न्यूटन मीटर टॉर्क जो है वो आपको uh, मिलता है और 8 स्पीड ट्रांसमिशन के थ्रू वो Rear Wheels में जाता है। But Rolls Royce is never about power, performance, anything like that. It's about the power that comes with comfort, that comes with reliability, that comes with a style statement जो कि बहुत ही ज़्यादा अल्ट्रा लग्जूरियस साइड में जो है आपको आ, आ, मतलब बेसिकली पोर्ट्रे करता है। अभी क्या चीज़ें हैं, कंफर्ट कैसा है, रिलायबिलिटी कैसी है और स्मूथनेस कैसी है गाड़ी की, उन सब चीज़ों की बात करते हैं। तो 543, 563 हॉर्स पावर जो है और आपके पास में 900 न्यूटन मीटर है, वो बहुत ही स्मूथ लीनियर वे में डिलीवर होते हैं। ऑल द वे 1700 आरपीएम से ही जो है आपके पास में पूरा टॉर्क जो है आपको मिलने लग जाता है। 8 स्पीड का गियर बॉक्स है, जेड एफ सोर्स गियर बॉक्स है, जो कि अदरवाइज बहुत फास्ट है, बट यहाँ पे जो है एकदम काम और स्मूथ तरीके से वो यहाँ पे काम करता है। देर आर नो मोड्स, मतलब ऐसा कोई sport mode, normal mode, dynamic mode नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एयर सस्पेंशन आपके पास में है, बट वो सस्पेंशन स्टिफ वगैरह नहीं होते हैं। स्टीयरिंग व्हील आपको दिया गया है, ये हमेशा अल्ट्रा लाइट मोड में रहता है, ऐसा लगता है पानी के ऊपर कोई चीज़ चला रहे हो आप, वैसी फीलिंग जो है वहाँ पे स्टीयरिंग देता है। और साथ ही में गाड़ी जो है जिस तरीके से ट्रांसमिशन वगैरह है उसमें भी कोई मोड्स वगैरह नहीं दिए गए। हाँ, एक ट्रैक्शन मोड वगैरह ज़रूर कुछ दिया गया है, बट उसका कुछ खास चीज़ नहीं है। एक लो मोड आपके पास में यहाँ पे है, तो जब आप दबाएंगे तो ट्रांसमिशन गियर शिफ्ट वगैरह थोड़े फास्ट हो जाएंगे और इंजन ब्रेकिंग थोड़ी सी ज़्यादा होगी, बट आपको कभी भी जो है उनका ऐसा कोई भी रिक्वायरमेंट वगैरह नहीं होगी, बिकॉज गाड़ी का काम है मक्खन तरीके से चलना, और ये काम बखूबी Rolls Royce Phantom 8 और सी जो सीरीज़ 2 है वो करती है। अब आपके पास में स्टार्टिंग एकदम साइलेंट है, नो वाइब्रेशन, नथिंग। गाड़ी जब चलती है तो इतना इंसुलेशन यूज़ किया गया है कि ड्राइवर साइड में तो फिर भी हल्की फुल्की थोड़ी आवाज़ आए, पीछे जो है वो भी नहीं आती। इनफैक्ट अगर मैं बंद कर दूँ मेरा एसी तो आवाज़ इतनी कम हो जाती है कैबिन में कि मैं अब मैं शांत होऊंगा और देखोगे कि 110 पे मैं चल रहा हूँ और क्या आवाज़ बाहर से आ रही है, सुनना आप। उस गाड़ी की आवाज़ आई हल्की सी, ट्रक की आवाज़ आई हल्की सी। मेरी आवाज़ जो है अगर मैं धीरे भी बोलूँ तो भी मेरी आवाज़ जो है वो आप तक पहुंच जाएगी। गजब गजब क्वालिटी का इंसुलेशन है। टायर से हार्डली कोई रोड नॉइज़ आती है, इंजन हार्डली आप सुन पाते हो, अनलेस आप बहुत ही फ्लोर करते हो तो जाके वो वीट वेल आपको सुनाई देता है। और वो सब चीज़ें जो है ओवरऑल कंफर्ट में ऐड करती है। सस्पेंशंस जो है जिस तरीके से स्टार्टिंग में आपने देखा कि बम्प्स से निकले, दो रीज़न है उसके। एक, आगे कैमराज लगे हैं जो डिटेक्ट करते हैं कि क्या तरीके का जो है आगे रोड है और क्या तरीके का आगे का जो है बेसिकली अगर स्पीड ब्रेकर है या जो भी गड्ढा है, पॉटहोल्स है, तो वो उस पर ग्लाइड करते हुए निकलने की कोशिश वहाँ पे होती है। उसके बाद में एयर सस्पेंशन इटसेल्फ बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी के हैं।
Magic cloud carpet ride qualities के लिए कहा जाता है कि जिस तरीके से ग्लाइड करती हुई जाती है, no other car can do that. हाँ, ग्लाइड करती है, हैवी है, तो कॉर्नर्स में बॉडी रोल होने के चांसेस हैं, बट एंटी रोल बार दिया जाता है और आप हार्डली फील करते हो कि कॉर्नर्स में किसी तरीके का रोल है। तो वो हर एक चीज़ जो है बेसिकली साइलेंट होना, राइड स्मूथ होना, Seats बहुत कुशनी होना, उसके बाद में एंटी रोल बार और ओवरऑल इन नॉइज़ वगैरह जो सॉरी वाइब्रेशन वगैरह कम है, जो कि इंजन में ऑलमोस्ट है ही नहीं। तो वो सब चीज़ें जो है आपकी फटीग में, मतलब बेसिकली फटीग नहीं होने देती है आपको, शरीर को थकान नहीं होती है। And that is one very important aspect जो भी इस गाड़ी का ओनर है उसके लिए कि भैया थकान नहीं होनी चाहिए, लॉन्ग राइड्स भी अगर करनी पड़े तो, या पॉइंट ए टू पॉइंट बी दस पंद्रह बीस किलोमीटर भी जाना हो तो। And that is what Rolls Royce focuses on. They never focus on performance. V twelve engine है, निकालने को दुनिया भर की पावर निकाली जा सकती है, but limited amount of power जो चाहिए वो इस गाड़ी को खींचने के लिए। बाय द वे मैं जब बोल रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कुछ ये स्लो है गाड़ी, जीरो टू हंड्रेड जो है फाइव पॉइंट फाइव सेकेंड्स के लगभग ये कर लेती है, और जो एक्सटेंडेड व्हील बेस है वो फाइव पॉइंट सिक्स सेकंड में करता है, which is very fast in many standards. मतलब जिस तरीके का, जिस वेट और जिस साइज़ की गाड़ी है, इट्स जस्ट कि वो उस तरीके से कोई नहीं चलाता है इसको, सब प्यार से चलाने वाले लोग जो है यहाँ पे हैं। क्रूज कंट्रोल आपके पास में एडास वेडास फंक्शंस वगैरह सब जो है यहाँ पे दिया जाता है, एच यू डी दी जाती है, सब कुछ चीज़ें जो है वो आपको यहाँ पे ऑफर की जाती है। एंड I think जो थोड़ा बहुत और एडिशन अगर किसी तरीके का कुछ आपको कंफर्ट में चाहिए तो सीट में Rear में चाहिए होगा, जो कि थोड़ा सा बेटर आपको एक्सटेंडेड व्हील बेस में मिल ही जाएगा, तो वो भी आपके पास में जो है वहाँ पे ऑप्शन है। बट राइड क्वालिटी के मामले में I don't think कुछ करने की जरूरत है। इंडियन सड़कों पे नहीं चला पाया मैं, थोड़ी सी हार्श ही रहेगी, बट ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छी है, तो उस वजह से जो है आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। And that is the reason India में फैंटम एक्चुअली काफ़ी बिकी है। आ, ऐसा नहीं है जैसे कई सेडान्स होती है काफ़ी लो होती है, फैंटम उन लो सेडान्स में से नहीं है। इस गाड़ी के पास में भी मैं खड़ा हूँ तो ये पाँच फुट चार इंच समथिंग तक जाती है, जो कि एक्चुअली काफ़ी ऊंचा है फॉर एन सेडान, मतलब एस यू वी की कैटेगरी में आ गई है, बट है ही इतनी बड़ी, है ही इतनी मैसिव के बड़ा तो होना ही है। और ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो भी फिर अच्छी दी गई है इस गाड़ी को। Also one more thing, turn वगैरह लेते टाइम पे आ, ये गाड़ी थोड़ी सी ईजी टर्न होती है, because Phantom जो है वो रोल्स रॉयस की पहली कार है जो Rear व्हील स्टीयरिंग के साथ में आती है। हालांकि वो Rear व्हील बहुत ही कम डिग्री तक है, सिक्सटी की स्पीड तक वो थ्री डिग्री तक रोटेट होता है ऑपोजिट डायरेक्शन में, मतलब आप इधर Front स्टीयरिंग आपने इधर मोड़ रखा है तो वो दूसरी तरफ होगा, ताकि आपका सर्किट जो है वो, सॉरी टर्न जो है थोड़ा स्लो हो जाए। एंड 80 की स्पीड से जब आप ऊपर चले जाते हो तो it turns in the very same direction. तो अभी अगर मैं इंडिकेटर दे के इधर मोड़ूँ तो गाड़ी जो है वो थोड़ा सा और ज़्यादा बेटर स्मूथनेस के साथ में टर्न होती है, because rear wheel steering जो है वो भी काम कर रहा है, हल्का सा वो भी टर्न हो रहा है, तो थोड़ा एफर्टलेसली मूव हो जाती है। तो ये चीज़ें जो है भैया यहाँ पे आपके पास में अवेलेबल है। Conclusion Phantom eight series two का, देखो रोल्स रॉयस की कार्स कभी भी मोस्ट वैल्यू फॉर मनी या मोस्ट लोडेड या मोस्ट एडवांस फीचर्स वगैरह के लिए तो नहीं जानी गई है, बट Phantom जो कि रोल्स रॉयस के लाइनअप में भी ऊपर है, वो किसके लिए? अगर आप रोल्स रॉयस एक्सपीरियंस के लिए फैंटम को लेना चाहते हैं तो एक्चुअली आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। You can have that Rolls Royce experience in any of the Rolls Royce car. Ghost लीजिए, रेथ ले लीजिए, आप कलिनन ले लीजिए, जो कि इनफैक्ट 2022 की सबसे ज़्यादा बिकने वाली रोल्स रॉयस कार थी, सबसे ज़्यादा डिमांड में थी। फैंटम किसके लिए है? फैंटम उन लोगों के लिए है जो बिना कुछ कहे, without saying it loud, they want to make the statement कि भैया we are at the top, we are the apex.